आप में से बहुत सारे लोग mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप में से बहुत सारे लोग रेगुलर सेविंग्स करना चाहते हैं in the form of mutual funds. तो क्या आप लोग कंफ्यूज हैं? क्या आप लोगों को क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है कि which mutual fund is going to perform better in comparison with other one, या फिर mutual fund सही है भी या फिर नहीं, या फिर क्या mutual fund सही है या पूरी तरीके से गलत है। तो आज हम लोग इसी क्वेश्चन के ऊपर डिटेल में जाएँगे, समझेंगे इन डिटेल कि क्या कंपनी के प्रोस्पेक्ट्स रहते हैं जो हमें mutual fund प्रोवाइड करती है, जो एएमसीज रहती हैं, जो mutual fund बनाते हैं, असेट मैनेजमेंट कंपनीज, उनके क्या प्रोस्पेक्ट रहते हैं, किस तरीके से वो मार्केट को देखते हैं और किस तरीके से we as a customer, we as a fund provider to them, किस तरीके से हम लोग चूज कर सकते हैं, इन our best interest किस तरीके से हम लोग भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Welcome back to our channel Trade Strategist. आज हम लोग देखने वाले हैं how to select best mutual fund, किस तरीके से हम लोग best mutual fund सेलेक्ट कर सकते हैं with all the knowledge available to us, with plethora of mutual funds lying around, किस तरीके से हम एक बंच ऑफ mutual funds में से जो कि 2000 से लेकर 3000 के बीच में mutual fund स्कीम्स हमारे पास अवेलेबल है, उसमें से हम कैसे दो या तीन चूज कर सकते हैं इन our best interest. तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को ये समझ लेना है कि जिस भी फंड में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसका स्ट्रक्चर क्या परफॉर्म करने का, किस तरीके से जो फंड मैनेजर है उसका ऑब्जेक्ट क्या रहता है। तो आपको mutual fund जैसे ही सुनने को मिले तो आपको ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए कि mutual fund लेके आती है एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी और वही एसेट मैनेजमेंट कंपनी हायर करती है एक फंड मैनेजर को जो उस पर्टिकुलर mutual fund को या फिर स्कीम को रन कर रहा होता है। तो एक्चुअली हम लोग जब फंड प्रोवाइड कर रहे होते हैं mutual fund कंपनी को, एसेट मैनेजमेंट कंपनी को, अगर बात की जाए mutual funds की तो समझते हैं सबसे पहले कि किस तरीके से बॉडी स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलता है एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी का। देखिए, एसेट मैनेजमेंट कंपनी एक स्कीम लेके आती है, एक mutual fund लेके आती है, उसे मैनेज करने के लिए कंपनी में होता है एक फंड मैनेजर। तो जब भी हम लोग फंड में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं then actually we are providing money to the asset management company to work for us. They are mandated कि वो लोग हमारे पैसे को संभालें, उसे ग्रो करें because we are providing them fund. इसके लिए वो हमसे फीस भी चार्ज कर रहे होते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं एक्सपेंस रेशियो। वो फीस वो लोग चार्ज कर रहे होते हैं to manage our fund. On the other side जो भी रिटर्न्स बनते हुए दिखते हैं वो हमारे लिए कैपिटल गेन्स की तरह होता हुआ दिखता है। तो ओवरऑल आपको ये समझते हुए चलना है, कभी भी mutual fund की बात हो तो आपको ये देखना है कि कौन सी एसेट मैनेजमेंट कंपनी लेके आ रही है mutual fund को। For example H D F C M C हो गया, या फिर बात की जाए डीएसपी mutual fund में जो डीएसपी है वो एक यहाँ पे एसेट मैनेजमेंट कंपनी की तरह काम करती हुई दिखती है। तो इस तरीके से आपको mutual fund में मल्टीपल वेरिएशन दिख जाते हैं because there are multiple AMC as well as single AMC may may or may not promote more than one mutual fund scheme. तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं एक स्ट्रक्चर एएमसी कंपनी का। अब बात करते हैं कि हमारा टारगेट क्या है जब हम लोग mutual fund में, now if you want to invest in a mutual fund तो हमारा माइंडसेट ये रहता है कि हम लॉन्ग टर्म में पैसे बनाएँगे रेदर देन हम शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं एफएनओ सेगमेंट में या फिर इक्विटी सेगमेंट में स्विंग ट्रेडिंग, किसी भी तरह की ट्रेडिंग लीजिए, वहां आपका जो टारगेट होता है वो ये होता है कि आपके शॉर्ट टर्म में अच्छे गेन्स बने। बट अगर mutual funds की बात की जाए तो वहां पर हमारा अपोजिट टारगेट होता है कि लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं पैसे बनते हुए दिखे, अच्छे रिटर्न्स बनते हुए दिखे, वेल्थ बनते हुए दिखे। तो अभी तक हमने बात कर ली हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है mutual fund में इन्वेस्ट करने का।
अब हम लोग बात करते हैं कि कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, why they are promoting a mutual fund scheme, उन लोगों को इससे क्या फायदा होने वाला है। अभी तक हमने बात कर ली कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या रहता है mutual funds में इन्वेस्ट करने का। अब हम लोग थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि एग्जैक्टली जो एएमसी है, जो mutual fund स्कीम को लेके आ रही है, जो फंड मैनेजर मैनेज कर रहा है फंड को, उसका ऑब्जेक्टिव क्या रहता है। तो उन लोगों का ऑब्जेक्टिव रहता है to collect huge sums of money because they play on volume. जितना ज्यादा उनके पास फंड चला जाएगा उतना ज्यादा उनका कमीशन बनेगा, और जितना ज्यादा उनका कमीशन बनेगा उतनी ही ज्यादा उनकी प्रॉफिट रहेगी, उतनी ज्यादा उनकी अर्निंग्स रहने वाली है। इसलिए वो लोग क्या करते हैं, एक से लेकर तीन साल की रिटर्न्स को सबसे ज्यादा हाईलाइट करके रखते हैं। और अगर हमारे फंड ने एक से लेकर तीन साल में काफी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं तो नाउ देता हाई प्रोबेबिलिटी वो आगे भी देने वाला है। तो वहां पर जो रिटेलर्स हैं, जो पब्लिक है, वो कहीं ना कहीं स्ट्रेट अवे हो जाती है, कहीं ना कहीं उन लोगों को ये लगने लगता है कि ये mutual fund अच्छा है and then they offer that mutual fund. तो इस तरीके से जो मार्केटिंग एंड एडवर्टीजमेंट है वो एक पर्टिकुलर वे में किया जाता है so that they can collect huge sums of money, because at the end of the day what they want is कि उनका जो फंड साइज है वो बड़ा हो जाए रेदर देन कि लॉन्ग टर्म में उनके क्या रिटर्न्स होने वाले हैं। किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करने से पहले नंबर वन आपको क्लियर ये कर लेना कि आपके ऑब्जेक्टिव क्या है। नंबर सेकंड आपको ये समझ लेना है कि जो कंपनी में आप इन्वेस्ट करने वाले हैं, जो एएमसी के mutual fund में आप इन्वेस्ट करने वाले हैं, वो किस तरीके से अपने फ्यूचर को देखते हैं, किस तरीके से वो अपने फंड को मैनेज करना चाहते हैं, क्या उनकी फिलॉसफी है। अब ये सब समझ लेने के बाद आपको कुछ रूल्स को फॉलो करना है, बिकॉज ये आपका पैसा, ये आपका हार्ड अर्न मनी है जो आप लोग इन्वेस्ट करेंगे, पार्क करेंगे mutual fund के साथ, तो आप लोग उन पर भरोसा कर रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में वो आपको वेल्थ बनाते हुए देंगे। इसलिए आपको अपनी ड्यू डिलीजेंस पहले कर लेनी है। mutual fund में इन्वेस्ट करने से पहले आपको समझ लेना है कि क्या वो आपके रूल्स को टिक कर रहा है या फिर वो टिक नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे मैंने स्क्रीन पे कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स को नोट डाउन कर रखा है। चलिए वन बाय वन करके सारे रूल्स को डीपली समझते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर वन रूल से, look at long term returns. कभी भी आपको किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट करना है तो आपको शॉर्ट टर्म रिटर्न से बहुत ज़्यादा खुश नहीं हो जाना है। आपको शॉर्ट टर्म रिटर्न्स देके ग्रीडी नहीं हो जाना है कि शॉर्ट टर्म में अगर कंपनी ने अज्यूम कर लेता हूँ एक साल में एक पर्टिकुलर एएमसी की एक्स mutual fund ने ट्वेंटी परसेंट रिटर्न्स दिए हैं, तो आपको ये नहीं समझ लेना है कि वो आने वाले टाइम में भी ट्वेंटी परसेंट के year on year, year on year returns देने वाला है। रेदर देन आपको ये देखना है कि लॉन्ग टर्म में जो पास्ट हिस्ट्री है कंपनी की, जो ट्रैक रिकॉर्ड है, वो किस तरीके से देखने के लिए मिल रहा है। अगर बात की जाए पास्ट रिकॉर्ड की, आपको मिनिमम फाइव टू सिक्स मंथ्स की mutual fund हिस्ट्री देख लेनी है जब भी आप किसी एक पर्टिकुलर mutual fund को उठाते हैं। पाँच से छह साल थोड़ा सफिशिएंट टाइम हो जाता है ये समझने के लिए कि लॉन्ग टर्म में किस तरीके से परफॉर्म करने वाला है एक पर्टिकुलर mutual fund. क्या वहां पे बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी दिखा, क्या जो फंड हम लोग चूज करने वाले हैं वहां पे बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने के लिए मिल रही है, या फिर जो पर्टिकुलर फंड है वो कंसिस्टेंट रिटर्न्स देते हुए दिख रहा है। तो जब भी आप लोग पास फाइव टू सिक्स ईयर देखते हैं वहां से आपको काफी क्लैरिटी देखने के लिए मिल जाती है। चलिए अब चलते हैं सेकंड पॉइंट के ऊपर। सेकंड पॉइंट में आपको ये समझना है कि जो फंड मैनेजर है उसकी पास्ट हिस्ट्री क्या रही है, किस तरीके से उसने फंड्स को मैनेज किया है। अगर अच्छी तरीके से मैनेज किया, एक पॉजिटिव रिटर्न देखने के लिए मिल रहे हैं, कंसिस्टेंटी देखने के लिए मिल रहे हैं, देन डेफिनेटली वो फंड मैनेजर पे आप लोग बेट कर सकते हैं। बट नेवरदलेस अगर इस तरीके की परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए नहीं मिल रही है तो आप लोग उस mutual fund को पास कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं थर्ड पॉइंट के ऊपर, समझते हैं कि थर्ड पॉइंट जो कि काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है। तो थर्ड पॉइंट में आपको देखना है रोलिंग रिटर्न्स।
आपको एक या दो साल के बीच में नहीं देखना कि रिटर्न्स क्या आ रहे हैं एक, दो, तीन साल में। रेदर देन आपको कोई भी रैंडम पीरियड उठा के चूज कर लेना है जिसमें आपको रोलिंग रिटर्न्स का कॉन्सेप्ट आ जाता है कि आपने जब एक साल के बीच में उठाया और जो सेकंड ईयर है उसके बीच में से उठा लिया, तो वहां पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि consistently over a period of time किस तरीके से फंड परफॉर्म करते हुए दिख रहा है। इससे आपको कहीं ना कहीं काफी क्लैरिटी मिल जाएगी कि how you should invest in a particular mutual fund और कितना आपको मनी इन्वेस्ट करना है। इसके अलावा जो चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है वो ये हो जाती है कि फॉर एग्जांपल अगर किसी एएमसी ने अपने mutual fund को हेविली इन्वेस्ट कर दिया एक पर्टिकुलर सेक्टर में, तो उससे क्या होता है कि एक ईयर में वो काफी अच्छे रिटर्न्स दिखाते हुए मिलते हैं, but on the following years वो अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे होते हैं। तो ऐसी हैवी कंसंट्रेटेड बेट अगर आपको देखने के लिए मिल रही है किसी mutual fund में, तो then you can definitely pass that mutual fund, या फिर आप लोग इन्वेस्ट करना भी चाहते हैं तो आपको वहां पे रिस्क प्रोफाइल अपना कम कर लेना है। तो इस तरीके से आप लोग रोलिंग रिटर्न्स को देखिए रेदर देन एक एब्सोल्यूट रिटर्न को in a particular time frame. तो अभी तक आपने ओवरऑल तीन पॉइंट समझ लिया। अब जो चौथा पॉइंट है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो है डाइवर्सिफिकेशन का। एक mutual fund कितना ज्यादा डाइवर्सिफाई कर रहा है अपने आप को, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि we are investing for a long term growth. अगर यहाँ पे जो भी mutual fund है कंसंट्रेटेड है, वो किसी पर्टिकुलर सेक्टर में बहुत ज्यादा इन्वेस्ट करके बैठा हुआ है, तो वहां पे लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी रहेगी या नहीं रहेगी, इसका रिस्क काफी ज्यादा बढ़ जाता है। फॉर एग्जांपल अगर हम नोकिया फोन्स की बात करें, नोकिया कंपनी एक टाइम पर काफी अच्छे फोन्स को मैन्युफैक्चर करती थी, टॉप सेलिंग कंपनीज में रहती थी, बट आपने देखा कि टाइम के साथ साथ because company rejected the proposal of advancement in tech, तो इस वजह से कंपनी ने अपनी शाइन को लूज कर दिया, एज वेल एज जो भी इन्वेस्टर्स थे उनके भी पैसे डूब गए। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि अगर आपके mutual fund ने किसी एक पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा है, हेविली इन्वेस्ट कर रखा है और उस कंपनी के फंडामेंटल्स चेंज होते हैं तो आपका पैसा वहां पर डूब सकता है। तो इससे आपको बचने के लिए क्या करना है, डाइवर्सिफिकेशन करना है। Also there is a very famous thing कि never put all your eggs in a single basket. आपको डाइवर्सिफिकेशन करते हुए चलना है, आपको सिर्फ चुनिंदा स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं करना है, rather than you should be adequately diversified. इसके बाद बात आती है कि आपका खर्चा कितने होने वाला है over a period of time जब भी आप लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं किसी mutual fund में। देखिए जो भी हमें कॉस्ट पड़ेगी mutual fund में इन्वेस्ट करने की, वही एग्जैक्टली कॉस्ट अर्निंग हो जाती है एएमसी कंपनी के लिए as well as fund manager के लिए। तो अब हमें ये समझते हुए चलना है कि जो फंड मैनेजर है क्या वो सिर्फ अपने बारे में सोच रहा है, एक हैवी एक्सपेंस रेशियो में देखने के लिए मिल रहा है, पता चला कि हमारे पोर्टफोलियो पे कुछ खास रिटर्न नहीं आ रहे हैं, बट नेवरदलेस जो फंड मैनेजर है उसे काफी अच्छा कमीशन मिल रहा है। तो आपको जब भी mutual fund एनालाइज करनी है, कंपेरेटिव स्टडी करनी है, तो आपको यह भी देखना है कि मल्टीपल mutual funds के एक्सपेंस रेशियो क्या है। अगर किसी एक फंड का एक्सपेंस रेशियो काफी ज्यादा है तो वहां पर भी आप पास कर सकते हैं, because that shows कि कंपनी कहीं ना कहीं अपने, अपने प्रॉफिट्स के बारे में ज्यादा सोच रही है रेदर देन इन्वेस्टर्स को रिटर्न्स देने के लिए इन द लॉन्ग टर्म। इसी के साथ साथ जो लास्ट पॉइंट है वो ये हो जाता है कि पोर्टफोलियो का टर्नओवर रेशियो क्या है। देखिए पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैट्रिक है जिसमें हमें ये समझ में आता है कि कितने स्टॉक्स को एग्जिट किया और कितने स्टॉक्स को न्यूली ऐड किया किसी एक पर्टिकुलर फंड मैनेजर ने। अगर कोई फंड मैनेजर रेगुलरली सारे स्टॉक्स को अपने फंड में से एग्जिट दे दे रहा है और दोबारा से एक बंच ऑफ न्यू स्टॉक्स को ले ले रहा है, तो वहां पे जो पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो है वो काफी बढ़ा हुआ आपको दिखेगा। क्या रीजन है कि फंड मैनेजर ने किसी पर्टिकुलर stock को या फिर ग्रुप ऑफ स्टॉक्स को कंप्लीटली एग्जिट कर दिया या फिर एक न्यू एंट्री बनाई मल्टीपल स्टॉक्स को लेके, because we know कि हम लोग mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं for the longer period of time. तो वहां पर हम ये एक्सपेक्ट करते हुए चलते हैं कि जो भी फंड मैनेजर है वो लॉन्ग ड्यूरेशन देखते हुए लॉन्गर होराइजन देखते हुए इन्वेस्टमेंट का कोई भी stock को पिक करेगा। और अगर वो शॉर्ट टर्म में stock को एग्जिट कर दे रहा है then definitely वहां पर हमारा कॉन्फिडेंस थोड़ा लूज होगा उस पर्टिकुलर फंड मैनेजर पे भी। अगर फंड मैनेजर लॉन्ग होराइजन को नहीं देख पा रहा है तो कैसे वो हमारे पैसे ग्रो करने वाला है in the longer time frame, because we are parking our hard earned money with the mutual fund company to grow our wealth in a longer period of time. इसलिए mutual fund सही है, इस बात में कोई भी दो राय नहीं है, but you have to be aware कि हर mutual fund सही नहीं होता है। You have to be due diligent, आपको पहले अपना होमवर्क करना है, उसके बाद ही आपको किसी mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहिए। I hope आप लोगों को काफी क्लैरिटी मिली होगी किस तरीके से आप लोग best mutual fund चूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों के पास Demat Account नहीं है देन डेफिनेटली आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं Demat Account ओपन करने का link. Please open a Demat account so that you can start investing as well as trading. But be aware, because you have a Demat account that doesn't mean कि आपको रेकलेस ट्रेडिंग करनी है। रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करते हुए इसके अलावा इन्वेस्टमेंट पर ज़्यादा ध्यान दीजिए कि आप स्टार्टिंग में इन्वेस्ट करना शुरू कर दीजिए, इसके बाद जब आप इन्वेस्टमेंट ग्रो कर लें उस पैसे से आप कहीं ना कहीं ट्रेडिंग में रिस्क कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। जाने से पहले please hit the like button and subscribe to our channel.